नमस्कार, Khet Khajana में आपका स्वागत है। आज दिसंबर की 26 तारीख है और दिन है मंगलवार। आज भी सरसों में थोड़ा सा और सुधार दिखाई दिया है, पच्चीस रुपए से लेकर के पचास रुपए तक बाजार बढ़ता हुआ दिखा है। और विस्तार से बात करेंगे सरसों के बाजार के बारे में और कुछ आपके सवालों के प्रश्नों के उत्तर भी देंगे, लेकिन उससे पहले वही विनम्र निवेदन, अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकॉन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि वीडियो अपलोड होते ही सबसे पहले आप तक पहुंचे और आप इसे लाइक और शेयर कर ही रहे हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत आभार। आज जो कल हमने वीडियो बनाया था उसमें कुछ प्रश्न आए हैं। सरसों सीड के साथ साथ मस्टर्ड, अजय साहू पूछ रहे हैं मस्टर्ड ऑयल का भी रेट बताने की कृपा करें। चलो बता दिया करता हूं, मैं जयपुर का भाव ही बता पाऊंगा, थोड़ा सा चरखी दादरी दिल्ली का भी आपको भाव मिल सकता है। सरसों आज का भाव तो वो तो मैं रोज बताता ही हूँ, इसमें सवाल पूछने वाले कौन सी बात हुई। नीचे सरसों कहाँ तक जा, जा सकता है? देखिए सरसों की जब क्रॉप आएगी नहीं, अभी तो कोई ज़्यादा गिरने की संभावना नहीं है, लेकिन जब क्रॉप नहीं आएगी तो फरवरी मार्च के अंदर इसके भाव जो, जो भरतपुर मंडी का जो भाव है वो पाँच हज़ार या पाँच हज़ार से नीचे थोड़ा बहुत और जाने की संभावना रखता है। तब तक कोई ज़्यादा गिरावट इसमें लगती नहीं है। हालांकि आज भाव जो भरतपुर का है वो चौवन सौ एक रुपये खुला है, तो आज यहाँ से आप ये मान के चलिए कि सौ रुपये दो सौ रुपये तक की गिरावट बढ़ सकती है। इससे ज़्यादा की गिरावट यानी बावन सौ से नीचे जाने की संभावना नई फसल के आने तक नहीं है, ज़्यादा नहीं है गुंजाइश, लेकिन बढ़त की संभावना भी बिल्कुल नहीं है। सोयाबीन छः हज़ार फाइनल हो जाएगी जी। चलिए आप कुछ कह रहे हैं तो आपको अविश्वास होगा इसलिए आप कह रहे हैं। उड़द के बारे में बताइए। देखिए उड़द की जो नई फसल है उसकी आवक होनी शुरू हो गई है और नेफेड भी बिक्री कर रहा है, आयात भी हो रहा है, तो इन सब कारणों से उड़द के अंदर मंदा बिल्कुल नहीं है, लेकिन अच्छी तेजी की संभावना यहाँ से बहुत कम है। मैजे के भाव भी बता दिया करो। ठीक है, मैजे के भाव ये सर सॉरी, ये प्लेटफार्म हमारा तेल तिलहन का है तो मैजे के भाव की मुझे कोई जानकारी नहीं रहती है। मूंगफली आने वाले दिनों में मूंगफली के अंदर भाव बढ़ने की प्रबल संभावना है। फिलहाल बाजार पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये, मूंगफली तेल की बात कर रहा हूँ, मूंगफली तेल का भाव पंद्रह सौ पचास रुपये, पंद्रह सौ पचहत्तर रुपये गुजरात का भाव है, राजकोट कड़ी का, ये भाव यहीं पर ठहरा हुआ है और इसमें गिरावट की संभावना कम है, बढ़ने की संभावना ज़्यादा है। धान के बारे में आशीष गुप्ता पूछ रहे हैं, धान के बारे में नहीं जानते हो तो नहीं, आपने जब मान ही लिया है कि नहीं जानते हो तो फिर नहीं जानते होंगे। आपके पास कोई सवाल है तो पूछिएगा, प्रयास करेंगे कि आपको हम सेटिस्फैक्ट्री आपको उसका आंसर दें सके।
आईसेल माई सरसों थर्टी वन क्विंटल चार हज़ार नौ सौ छब्बीस रुपये पर क्विंटल बरवाला मंडी। ये नवीन पुनिया साहब हैं, ये उन्होंने अपना सरसों बेच दिया है। चलो शुभकामनाएँ। मूंग के बारे में जानकारी जरूर दें। मूंग की भी स्थिति वही है, मूंग की जो नई बिजाई है वो घट रही है हालांकि, और पीछे का जो उत्पादन है वो लगभग लगभग खपत में चला गया है और डिमांड जो है मूंग की हमेशा बनी रहती है। अभी भी मूंग की जो डिमांड है वो है, लेकिन मूंग में बड़ी तेजी की संभावना नहीं है, यहाँ से मंदा नहीं है। अभी जो दिल्ली का जो लॉरेंस रोड का जो भाव है वो पिचासी सौ पचास, पिचासी सौ, छियासी सौ रुपये के आसपास घूम रहा है। एक आधी बार बाजार थोड़ा डाउन आया है, चौरासी सौ रुपये तक की भी नीचे गया है, लेकिन फिर सुधर गया और अब इसके अंदर बड़ी तेजी की गुंजाइश बहुत कम है। भरतपुर मंडी का सरसों का भाव पचपन सौ नहीं होगा क्या सर? हाँ, ये हो सकता है पचपन सौ हो जाए, क्योंकि आज चौवन सौ रुपये का भाव तो हो ही गया है, तो इसमें बढ़ने की गुंजाइश है थोड़ी बहुत, लेकिन बहुत ज़्यादा तेजी की संभावना नहीं है। पचपन सौ से ज़्यादा या पचपन सौ पचास से ज़्यादा बढ़ने की गुंजाइश मुझे नहीं लगती है कि होगी। आज सरसों का भाव भी साथ साथ बताते चलें आपको। आज सुबह सलोनी का जो भाव है, शनिवार को यानी सोमवार को कल शाम को भाव सरसों का सलोनी का भाव पचास रुपये बढ़ गया था और कोटा का भाव हो गया था छः हज़ार पचास रुपये। शमशाबाद दिगनेर का भाव हो गया था इकसठ सौ पचास रुपये। लेकिन आज सलोनी ने सुबह भाव स्थिर खोला, यानी जो भाव कल शाम को बंद किया था वही भाव खुला, लेकिन अभी अभी दस मिनट पहले इसमें पच्चीस रुपये की गिरावट आई है और कोटा का भाव रह गया छः हज़ार पच्चीस रुपये। अलवर भी छः हज़ार पच्चीस रुपये पर है। शमशाबाद दिगनेर और आगरा का भाव है छः हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। भरतपुर मंडी आज चौवन सौ एक रुपये पर खुला है, कल से पैंतीस रुपये तेज है। जयपुर भी आज पच्चीस रुपये तेज हुआ है और जयपुर का भाव हो गया छप्पन सौ पच्चीस रुपये। चरखी दादरी दिल्ली और टोंक निवाई लाइन पर भी बाजार पचास रुपये तेज हुआ है। दिल्ली चौवन सौ पचास, चरखी दादरी चौवन सौ, बरवाला बावन सौ, हिसार तिरपन सौ, मुरैना इक्यावन सौ पचहत्तर, ग्वालियर बावन सौ, बीकानेर इक्यावन सौ पचास, नागौर बावन सौ, अलवर चौवन सौ, नड़बई चौवन सौ, खेरली मंडी चौवन सौ चालीस, सुमेरपुर चौवन सौ बीस, गंगा गंगापुर चौवन सौ ग्यारह, खैरथल चौवन सौ, कोटा तिरपन सौ, बीपी आगरा अठावन सौ पचास, शारदा अठावन सौ, गोयल कोटा चौवन सौ, नोहर मंडी पाँच हज़ार, अबोहर मंडी इक्यावन सौ रुपये, टोंक मंडी तिरपन सौ पाँच और निवई मंडी का भाव है तिरपन सौ पच्चीस रुपये। सरसों के अंदर मैं बहुत विस्तार से आपको सारी बातों की जानकारी दे चुका हूँ उत्पादन की और आने वाले समय में जो भाव क्या रह सकते हैं उस पर भी। इसके अलावा भी अगर आपको सरसों के संदर्भ में कोई सवाल है तो आप हमारे जो कमेंट कमेंट बॉक्स है उसमें आप अपना सवाल लिखिए, मैं प्रयास करूंगा कि आपको एक संतोषजनक उत्तर दे पाऊं। आज इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।